आज के वीडियो में मैं आपको 162 की फेक्टर ट्री बनाना सिखाऊंगा फेक्टर ट्री बनाने से पहले आपको पता होना ज़रूरी है कि प्राइम नंबर क्या होते हैं नंबर जो 1 से डिवाइड हो या फिर कुद अपने आप से डिवाइड हो क्या कहलाते हैं प्राइम नमबर्स कहला थे example के लिए 2357 यह कुछ आपकी प्राइम नमबर्स होगे इसके बाद इसमें आपको टेवल आना जरूरी है फिर जिस तरह से ट्री की ब्रांचेस होती है उसी तरह बने 162 की भी ब्रांचेस बना ली लेट साइड आपका प्राइम नमबर होगा और राइट साइड अगर आपका प्राइम नमबर आ जाए तो आपकी फेक्टर ट्री महीं पे close हो जाएगी तो start करते हैं 2 से 281 162 और राइट साइड अभी आपका प्राइम नमबर नहीं आया तो फेक्टर ट्री और आगे बढ़े अब आपका right side prime number आ चुका है तो इसका मतलब है कि आपकी factor tree close हो गई अब आपको चेक करना है कि आपकी factor tree सही है कला है तो left to right चलना पड़ेगा और left to right आपको सभी क्या मिलेंगे prime numbers मिलेंगे इन prime numbers को आपस में multiply किया आता है इसका result हमेंच वही होगा जिसकी आपको factor tree बनानी थी 2 into 4 times 3 क्या होगा 162 होगा और इसी की हमें factor tree बनानी थी इसका मिला है कि हमारी factor tree एकदम सही है and 2 and 4 times 3 162 के prime factors भी होगे